BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों पर, लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में जल्द जो अध्यक्ष हैं उनकी नियुक्ति स्थायी रूप पर होने जा रही है। साथ ही बात करेंगे बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में एक बड़ी अपडेट आ रही है, उस पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती की जो तैयारी है वो लगभग पूरी तरीके से कंप्लीट दिखती जा रही है। बात करेंगे बिहार शिक्षक भर्ती पर बड़ा फैसला आया है। साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ इस समय पूरे एक्शन में है, उन पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही नीट परीक्षा में हुई गड़बड़ी को मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था, सुप्रीम कोर्ट ने क्या फटकार लगाई है उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आपकी स्क्रीन पर पहली अपडेट आप देख सकते हैं, शिक्षा सेवा चयन आयोग को जल्द मिलेगा स्थायी अध्यक्ष। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग को जल्द स्थायी अध्यक्ष और स्थायी सचिव मिलेंगे। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने के कारण इन पदों पर स्थायी नियुक्तियां अटकी हुई थीं। आचार संहिता समाप्त हो चुकी है। ऐसे में शासन स्तर से इसी माह स्थायी अध्यक्ष और स्थायी सचिवों की नियुक्ति किए जाने की उम्मीद है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड और उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग को कहीं ना कहीं जो समाहित करके और पूरी प्रक्रिया कंप्लीट की गई है, इस पूरे आयोग के गठन के बाद सभी बारह सदस्यों की नियुक्तियां भी हो चुकी हैं। सदस्यों की नियुक्तियां होने के बाद लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू हो गई थी, जिसकी वजह से स्थायी अध्यक्ष, स्थायी सचिव और स्थायी उप सचिवों की नियुक्तियां फंस गई थीं। अब आचार संहिता समाप्त हुई है और जल्द ही इन सारे आयोगों में जो पद रिक्त हैं, चाहे सचिव के हों, उप सचिव के हों या स्थायी अध्यक्ष के हों, स्थायी सचिव के हों, इनको जल्द से जल्द सरकार पूरी तरीके से कंप्लीट करेगी। और जो शिक्षक सेवा नियमावली है उस पर मंजूरी मिलने के बाद जो नई शिक्षक भर्तियां हैं उनका जो स्टार्टेशन है वो लगातार किया जाएगा। डियर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश की बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस भर्ती से जुड़ी हुई मामला है। आप जानते हैं काफी पुरानी ये भर्ती है, दो हज़ार बारह में भर्ती आई थी, जहां पर अभी फीस वापसी को लेकर के जो मामला है अभी भी फंसा हुआ है। हालांकि फीस वापसी के लिए लगातार कोर्टें लगातार सख्त हो चुकी हैं और कहीं ना कहीं सरकार को लताड़ भी इस पर लगाई गई है, लेकिन पंद्रह जिले अभी भी ऐसे हैं जिन पर फीस वापसी अभ्यर्थियों की नहीं हो पाई है। डियर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकती हैं, कैबिनेट का बड़ा फैसला, मुख्यमंत्री ने नई स्थानांतरण नीति को दी मंजूरी, यूपी में विभागीय तबादले तीस जून तक हो सकेंगे। उत्तर प्रदेश की सरकार पूरी तरीके से एक्शन में है। जब से लोकसभा चुनाव का परिणाम आया है, निश्चित तौर पर योगी आदित्यनाथ पूरी तरीके से एक्शन में हैं। वो कतई अभी ये नहीं चाहते कि कोई चूक हो आने वाले विधानसभा चुनाव में, इसलिए कल उन्होंने कैबिनेट की मीटिंग की और स्थानांतरण की प्रक्रिया को हरी झंडी दी। आप उसका नतीजा देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है बेसिक विद्यालयों में परस्पर तबादले का जो कार्यक्रम है जारी कर दिया गया है। उन्नीस जून तक पूरी की जाएगी तबादले की प्रक्रिया। आप जानते हैं बेसिक विभाग में ये तबादले लगातार पिछले एक साल से होते आ रहे हैं, लेकिन आज तक तबादला धरातल पर नहीं हो सका है। केवल ऑनलाइन इसका जो प्रोसेस है वही निकाला गया है, स्थायी रूप से आज तक तबादला नहीं हो पाया।
लेकिन सरकार अब पूरे एक्शन में है और उन्होंने 19 जून तक पूरे तरीके से तबादले का जो कार्यक्रम है उसको कहीं ना कहीं सिलसिले वाइज करने का आदेश जारी कर दिया है। अब जब तबादला होगा, जहां पर शिक्षक कम हैं वहां पर, जहां पर अधिक उनको पहुंचाया जाएगा। इस तरीके से जो ट्रांसफर है इत्यादि वो किए जा रहे हैं। और उसके बाद जब तबादले के बाद ये देखा जाएगा कि किस किस विद्यालय में कितने पद रिक्त हैं, क्योंकि डाटा अलग मांगा गया है, आप जानते हैं, और यहाँ पर तबादला भी किया जा रहा है, उसके बाद डाटा मांगा जाएगा। प्रतिवर्ष रिटायरमेंट हो रहे हैं। इक्यावन हजार एक सौ बारह पदों का हलफनामा खुद योगी सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जमा किया गया है। तो आप ये मान लीजिए कि कहीं ना कहीं जो नई शिक्षक भर्ती का रास्ता है प्राथमिक स्तर की, वो प्रशस्त होता दिख रहा है और निश्चित तौर पर नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती सूबे में जल्द से जल्द आने के लिए सरकार पूरी तरीके से अब कहीं ना कहीं लामबद्ध हो चुकी है और नई शिक्षक भर्ती निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा निकाली जाएगी। बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने काउंसलिंग पर रोक से तो इनकार किया, लेकिन एनटीए से मांगा है जवाब। क्योंकि आप जानते हैं पूरे भारत में मेडिकल की सबसे बड़ी परीक्षा है नीट, और जहां पर नीट की पवित्रता प्रभावित हुई है, यह माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। हालांकि उन्होंने काउंसलिंग प्रक्रिया पर रोक लगाने से इनकार किया है, लेकिन एनटीए जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, पूरी परीक्षा का आयोजन कराती है, उससे जवाब तलब किया गया है। जवाब दाखिल करने को ज्यादा समय नहीं दे सकते हैं और उन्होंने सुनवाई के दौरान स्पष्ट तौर पर कहा है कि आप जो अपना जवाब है वो दाखिल कीजिए। डियर, बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट बिहार से जुड़ी है। बिहार में लोक सेवा आयोग बीपीएससी ने मंगलवार को तृतीय चरण की अध्यापक नियुक्ति परीक्षा की संशोधित संभावित जो तिथि है वो जारी कर दी है। यहां पर बताया गया है कि उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में 4 से 10 जून तक अतिथि शिक्षकों से ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए गए हैं। पूर्व से निर्धारित परीक्षा तिथि में संशोधन किया गया है। अब परीक्षा जिला मुख्यालयों में 19 से 22 जुलाई तक संभावित है। आप जानते हैं वहां पर अतिथि शिक्षकों को प्रतिवर्ष 5 अंक के हिसाब से जो अधिभारांक है दिया गया है। जैसा कि उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्रों को शिक्षक भर्ती में दिया जाता है, वैसा ही वहां पर अतिथि शिक्षकों के साथ किया गया है और उसकी वजह से माननीय कोर्ट के आदेशानुसार वेबसाइट दोबारा खोली गई और अतिथि शिक्षकों ने जो अपना फॉर्म है वो पुनः ऑनलाइन किया है और उसके लिए जो परीक्षा की डेटें हैं वो अनाउंसमेंट की गई हैं। तो कहीं ना कहीं 19 से 22 जुलाई तक अब जो परीक्षा है वो पूरी तरीके से कंप्लीट करा पाएगा बीपीएससी। ये था डियर शिक्षा जगत से जुड़ा हुआ दैनिक वीडियो। कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। कोई सवाल आपका अभी भी इस वीडियो से रिलेटेड रह गया है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। लेकिन आप ये जान लीजिए कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष मिलने के बाद निश्चित तौर पर जो लामबद्ध बड़ी भर्तियां हैं, टीजीटी की हो, एलटी ग्रेड की हो, इन सब पर सबसे पहले एग्जाम कंडक्ट करवाएगी सरकार और उसके बाद उत्तर प्रदेश में पात्रता परीक्षा का आयोजन करवाएगी टेट का, और उसके बाद नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का जो रास्ता पिछले छह साल से बंद है, अकाल पड़ा है, उस पर पूरी तरीके से सरकार की गंभीरता है और नई शिक्षक भर्ती का जो मार्ग है वो जल्द से जल्द खोला जाएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।